Good morning students. How are you? I hope you all are fine at home. Yes dear students, आज हम करने वाले हैं पाठ तीन मात्राएँ। म आ मा त्र आ त्रा ए चंद्रबिंदु मात्राएँ। बुक व्याकरण पुष्प page number one four fourteen sign of vowels मात्राएँ क्या होती हैं? राधिका। राधिका यहाँ पे दो बच्चे हैं, यहाँ पे शिक्षिका, अध्यापिका। अध्यापिका बोल रही है मात्रा और राधिका स्वर। राधिका राधिका अब क्या बोलती है? क्या दो स्वर एक साथ मिलकर कोई शब्द बना सकते हैं? राधिका अपनी अध्यापिका से पूछ रही है, क्या जो दो स्वर हैं, स्वर कौन से होते हैं? अ से लेकर अ तक जो स्वर होते हैं, ग्यारह स्वर, उन स्वरों को मिलाकर क्या कोई शब्द बन सकता है? तो शिक्षिका शिक्षिका मतलब अध्यापिका जो टीचर है, बोलती है हाँ राधिका। तो राधिका को बोलती है बोलती है, आओ। अब आ क्या है? आ आम होता है, आ स्वर है, ओ भी स्वर है, आओ। ऐसा ही शब्द है जो दो स्वरों के मेल से बना है, मतलब दो स्वरों से मिलकर एक शब्द बन सकता है। राधिका, अब राधिका क्या पूछती है? क्या ऐसे ही व्यंजन व्यंजन मिलकर शब्द बना सकते हैं? तो राधिका के मन में प्रश्न आया कि जैसे स्वरों को स्वरों के साथ मिलाकर हम शब्द बना सकते हैं, क्या ऐसे ही व्यंजन व्यंजन मिलाकर मिलकर शब्द बन सकते हैं, बना सकते हैं? तो शिक्षिका ने कहा नहीं, क्योंकि प्रत्येक व्यंजन में अस्वर तो पहले से ही मिला होता है। जो हमारे व्यंजन है क से लेकर ह तक, उसके अंदर जो वो व्यंजन है उसमें तो अ से ही मिलकर वो व्यंजन बनते हैं। जैसे आस, आ की कोई मात्रा नहीं होती, अ पहले से ही व्यंजनों में जुड़ा हुआ होता है। जैसे म म के नीचे अब ये हलंत है, ये आधा म है, जमा अ जमा ट जमा अ जमा र जमा अ। जब र ये आधा है, जब इसमें अ जुड़ता है तो ये पूरा र बनता है, तो म ट र मटर। इसके अलावा अन्य स्वरों को जोड़ने, इन इसके अलावा अन्य स्वरों को व्यंजन में जोड़ने के लिए मात्रा का प्रयोग किया जाता है। अ की कोई मात्रा नहीं होती, अ में जो व्यंजन है वो पहले से ही जुड़ा होता है, लेकिन इसके अलावा, अ के अलावा जो बाकी के स्वर हैं उनके लिए क्या है, जब उनकी आवाज़ आती है तो हम मात्रा का प्रयोग करते हैं। तो राधिका क्या कहती है, मैं अभी भी ठीक से नहीं समझ सकी हूँ मैम, मैं अभी भी ठीक से नहीं समझ सकी हूँ मैम।
तो शिक्षिका, अध्यापिका क्या बोलती हैं? व्यंजनों के साथ स्वरों को जोड़ने के लिए अ को छोड़कर सभी स्वरों के लिए एक निश्चित चिन्ह होता है। व्यंजनों के साथ, जब व्यंजन के साथ हमने स्वरों को जोड़ना होता है, जैसे मैं बोलती हूँ माला, तो माँ के बाद आ की आवाज़ आ रही है, आ की आ रही है ना, तो माँ ला, आ के लिए हम क्या करते हैं, आ ना लिखकर उसका, उसकी मात्रा लगाते हैं। उसी तरह उसका एक निश्चित चिन्ह होता है, उससे स्वर की मात्रा कहते हैं। राधिका, अब बात समझ में आई कि स्वर ही वास्तव में मात्रा होते हैं, जो मात्रा है वो स्वर ही हैं। हिंदी में स्वर कितने होती हैं? ग्यारह, लेकिन जो मात्राएं हैं वो दस होती हैं, क्योंकि अ की मात्रा नहीं होती, अ व्यंजनों में पहले से ही जुड़ा हुआ है। Yes, come to the next page, page number fifteen. आओ मात्राएं समझे। क जमा अ, तो क में अ जब जुड़ेगा तो क्या बनेगा पूरा? क कमल कमल। क जमा आ का, काला। आ की जो मात्रा होती है सीधी लाइन होती है। क जमा ई, छोटी की मात्रा आगे की तरफ से, की, कितना। क जमा ई, बड़ी की मात्रा पीछे से, की, कील। क जमा उ, कु, कु, कुल। क जमा उ, कु, कूदना। क जमा री, क्री, कृष्ण। क जमा ए, के, केवल। क जमा ए, कै, कैसा। क जमा ओ, को, कोयल। क जमा, क जमा ओ, कौ, कौवा। ठीक है, ये सबकी क्या है, स्वरों की मात्राएं होती हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह हमारे स्वर हैं, लेकिन अ की कोई मात्रा नहीं है, ये व्यंजनों में पहले से ही जुड़ा हुआ है। बाकी की जितनी मात्राएं हैं वो हमारी दस मात्राएं हैं। स्वरों की ये मात्राएं व्यंजनों के आगे पीछे ऊपर या नीचे लगती हैं। अब यह भी जान लेते हैं र में ऊ तथा ऊ की मात्रा उसके बीच में लगती है। जैसे जब र, जब ऊ की मात्रा की आवाज़ आती है तो ऊ की जो मात्रा है वो नीचे लगती है, ठीक है। जैसे लेकिन र के बाद अगर रुकना, रुक, तो ऊ की छोटे ऊ की मात्रा जो है वो ऐसे लगेगी, और र में जब बड़े ऊ की आवाज़ आएगी तो उसको हम बड़े ऊ की मात्रा पीछे लगाएंगे, इसके नीचे नहीं लगानी है। अ की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए ग्यारह स्वरों की दस मात्राएं होती हैं। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा व्यंजनों के साथ जोड़ने के लिए स्वरों के जो निश्चित चिन्ह हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं, है ना। इन सबको हम मात्राएं कहते हैं, ये मात्राएं हैं। हिंदी में ग्यारह स्वर हैं और दस मात्राएं होती हैं। ग्यारह स्वर होते हैं व दस मात्राएं होती हैं। अ की कोई मात्रा नहीं होती। Yes, come to the next page, page number sixteen.
अभी आपने एक्सरसाइज करनी है, अभ्यास। चित्रों को देखकर उनके नामों में उचित स्थान पर उचित मात्रा लगानी है, उचित मात्रा लगाइए। अब चित्र देखिए, माला, म आल अ माला। क्या है? तितली, त इ त ल इ तितली। शेरनी, श ए शेरनी। चूहिया, च उ ह इ य आ चूहिया। कोयल, ओ की मात्रा आएगी, ठीक है, कोयल। दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखकर उसके नाम में सही मात्रा पर गोला लगाइए। चित्र किसका है? पेड़ का। तो प पे एक ही मात्रा है तो जो पेड़ पर मात्रा है उस पर हमने क्या लगाना है? गोला लगाना है। ढोलक, ओ की मात्रा तो आ की है, ये आओ की है, ये ओ की, तो हमने यहाँ पर सर्कल करना है। कबूतर, छोटे ओ की, ए की, ओ की, तो हम यहाँ पर सर्कल करेंगे। प्रश्न तीन, खोजबीन। आप जिस शहर में रहते हैं नीचे उस शहर का नाम लिखकर उसमें लगी मात्राओं का अलग कीजिए। घरौंडा में रहते हैं तो घरौंडा लिखकर, फरीदपुर या जो भी आप जहाँ रहते हैं वहाँ पर यहाँ शहर का नाम लिखिए और यहाँ पर उसको मात्राएँ, उसमें जो जो मात्राएँ हैं वो यहाँ पर अलग से लिखिए। तो you will read, आपने ये पाठ तीन मात्राएँ अच्छे से पढ़ना है और समझना है और पेज नंबर सिक्सटीन अपने बुक में करना है। Thank you, have a nice day.